असलाम अलेकूम, आज मैं आप लो के साथ बहुती रीफ्रेशिंग और एनेर्जेटिक ट्रिंक शियर करूंगी बनाना फ्लेवर के साथ और इसको बनाने के लिए जिन चीजों की जरुवत है वो ये हैं, आदा किलो दही, 4 टेबल स्पून शुगर, यहां फ्लेवर मिल्क लि और आइसक्यू, इन सारी चीजों से लसी बनाएंगे, अब इन तमाम चीजों को ग्रेंडर में आड़ कर देंगे, बहुत ही अच्छी ये ड्रिंक है, सहरी और अफ्तार के लिए, और बनाना फ्लेवर से बहुत ही अच्छा इसका फ्लेवर और टेस्ट हो जाता है, और बच और इससे बहुत अच्छा रोजा गुजर जाता है पूरा दिन, क्योंकि आजकल गर्मी बहुत ज्यादा है, तो इस तरीके की ड्रिंक आपको रिफ्रेश रखती है, और इन सब चीजे को अच्छी से ब्लेंड कर लेंगे, इसके अंदर मैंने अभी आइस एट नहीं करी है, अब मैं आइस एट कर रही हूँ, पहले आइस इसलिए एट नहीं करी थी, ताके शूगर अच्छे से ब्लेंड हो जाए, उसके बाद आइस एट करके एक बार और ब्लेंड कर लेंगे, इसे और लसी रड़ी हो जाएगी, अगे ब्लेंड कर लेंगे, पहुत जल्दी बल जाने वाली ये ड्रिंक है, आप लोग अपने घर में ज़रूर ट्राइ कीजेगा, ये देखिए, लसी वैड़ी है, इसको सर्फ कीजिए, गार्निश कीजिए, इसको गार्निश किया है, बच्चों को ट्रेक करने के लिए बहुत अच्छी गार्निशिंग है ये, और प्लीज इस रेसिपी को ट्राइ कीजिए, मेने चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कीजिए, थेंक्स वर वाचिंग, आल्ला हाफिज,